हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने L G W thirty plus Android mobile phone में आप जो है password lock को रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है। और ये password lock जो है रिमूव होने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन की सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये सिक्योरिटी का, सिक्योरिटी पे सिलेक्ट करना है। अब आपको सिक्योरिटी के इस पेज में है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा Screen lock, Screen lock पे सिलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ पर जो है ना जो भी आपने password lock लगा रखा है उसे आपको यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको इसे नीचे एरो के बटन पे टैप करना है, तो आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है password करंट Screen lock. मेरा password lock पहले से set है मेरे फ़ोन पे, ठीक है। अब password lock को रिमूव करने के लिए आपको सबसे ऊपर ये फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है, पहला वाला नोन का। नोन पे सिलेक्ट करेंगे तो एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे की साइड ये येस रिमूव का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर देखिए Screen lock के नीचे नोन लिखा हुआ रहा है, इससे पहले यहाँ पे password लिखा हुआ था। तो इस तरीके से password lock आपका रिमूव हो जाता है आपके फ़ोन से, ठीक है। अब ये password lock जो है रिमूव होने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन की सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। तो जब भी आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को ऑफ करेंगे फिर स्क्रीन को ऑन करेंगे तो आपका फ़ोन डायरेक्ट ओपन हो जाता है, आपको इस बीच में कोई भी password lock लगा हुआ दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करेगी password lock रिमूव होने के बाद आपके फ़ोन में, ठीक है। अब मैं आपको जो है ना ये सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में ना आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है फिर Screen lock. Screen lock यहाँ पर आप टाइप कीजिए इस तरीके से, तो आपको नीचे की साइड में ना ये Screen lock का ऑप्शन शो हो जाएगा सिक्योरिटी के साथ लिखा हुआ। इसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।